अपनी सुंदरता को और निखारने के लिए आज ही हमारा चैनल ब्यूटी एक्सपर्ट सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।
अनियमित दिनचर्या और खान पान के कारण कब्ज और पेट की समस्याएँ आम बात हो गई है। कब्ज रोगियों में गैस व पेट फूलने की शिकायत भी देखने को मिलती है। लोग कहीं भी और कुछ भी खा लेते हैं। खाने के बाद बैठे रहना, डिनर के बाद तुरंत सो जाना ऐसी आदतें हैं जिनके कारण कब्ज की शिकायत शुरू होती है। पेट में गैस बनने की बीमारी ज़्यादातर बुज़ुर्गों में देखी जाती है, लेकिन ये किसी को भी और किसी भी उम्र में हो सकती है। कब्ज की समस्या से बचने के लिए नियमित रूप से आपको व्यायाम या फिर योगा करना चाहिए। तीखा यानी कि फास्ट फ़ूड खाने से बचना चाहिए। हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना चाहिए। आज इस वीडियो में हम एक ऐसी होम रेमेडी के बारे में बताएँगे जिसे एक बार लेते ही आपका पेट साफ हो जाएगा। इसके लिए हम यहाँ पर लेंगे एक नींबू, एक गिलास पानी और काला नमक। इन तीनों चीज़ों को आपको ले लेना है और फिर एक गिलास पानी के अंदर एक नींबू को निचोड़ लीजिए। फिर आधा चम्मच नमक का उसमें डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस पानी को, इस रेमेडी को आप मॉर्निंग के टाइम में यूज़ करें खाली पेट। अगर आप ऐसा डेली करते हैं तो आपका पेट बिल्कुल साफ हो जाएगा, आपको एक बार लेते ही काफ़ी फर्क नजर आएगा। क्योंकि नींबू में कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपके शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद होंगे। साथ ही नींबू के अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो हमें रोगों से बचाने के लिए काफ़ी हेल्प करती हैं। नींबू में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने वाली प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। इसीलिए अगर आप मॉर्निंग के टाइम पानी के अंदर नींबू को निचोड़कर उसका सेवन करेंगे तो इससे आपका पेट साफ हो जाएगा। फ्रेंड्स, आप मेरी इस रेमेडी को ज़रूर अप्लाई करें और अगर आपको मेरी ये रेमेडी अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.